कुर्बक की इंडर्शियल एरिया में उस वक्त अफरत अफिक की इस्तितिरेंबित हो गई जब एक कारवन फैक्टरी में आग लग गई आग लगने के कारणों का पता तो नहीं चल सका है लेकिन इस दौरान वायरलर फटने से इस वे धमाते के कारण लोग सकते में आग है विहार करने के दोरान फंसे सभी 15 सेलानियों को सफिशल बचा लिया गया है SDRF शीवरी नरायन पुलीस के साथ ही इस थानी लोगों की सहाथा से लोगों का रेस्क्यू कर सभी को सुरक्षित बाहर निकाला गया फिर स्वास्ट परिक्षन के लिए सामदाएक स्वास्ट रकेंडर में प्रात्मे के लिए बेजा गया बताया जा रहा है कि देश शाम सभी सेलानी नौका विहार के लिए निकले थे इस बीच मौसम के खराब हो जाने से सभी नदीवे फंस गया थे जानकी जिले के बार गाउं में रहने वाले एक एईवा के सर्वदर्शों से मौत होई मिता का नाम रविंद्र साहूर है जो आधी रात लगुशंका के लिए घर की बारी तरफ लिया हुआ था इस दोरान एक जहरी ले सांप ने उससे काट लिया तवानन फानेड में रविंद्र को लेकर नेज़्दी के आस्पिताल पहुँचे जहां चिकित सोयों से रिखोशित कर दिया नवागर्ण फाना शेतर में सामने आई इस सघ्टना के बाद मिता के परिवार में मातलक पसरा हुआ है मर्ग कामकर पुलिस दोरा आगे की कारवाई की जा रही है बुद्भारिस्सित आदिवासी शक्की पीट में आयोजिक आदिवासी महा पंचायत में शामिल होने पदेश के आफ्टारी वावारी चेकर मंतित अवासी लखना कोरबा पहुंच चुके हैं उनके साथ आदिवासी नेता ननकुमार साइब भी पहुचे हुए हैं तब डायर 112 को सुशना दिए सुशना मिलते ही एक सुवारा के चेम मौके पर पहुंचे और फिशोरी को पुलीस चौके लिए पुस्ताज के दोरान कोई फिशोरी कोई संतोष जनक जवाब नहीं गे सकी यही वज़ा है कि पुलीस ने उसे मिली माता कॉलिश के पीशे मौझे अपना धर सेवाश्रम में सकुशल पहुंचा आया गया साथ ही पुलीस को फिशोरी के समोचे देख भाल के लिए समझाई की गई जानकी जिली की शिवर ने नगर पंचाय की दासिंता से तलाबों पैसे तक फट्रे में लिखाई दे रहा है पैसों को पानी की तरह बहा कर जिन तलाबों कर जिने धार करवाया गया उनकी सूख देने वाला को यहीं है पानी की सूखने के सिशी में वहां पूरा करकर डाला जा रहा है इतना ही नहीं सेफ्टिक टैंक से निकलने वाले गंदे पानी को तलाब में फेका जा रहा है जिससे लोगों का जीना गुर्भर हो गया है ब्लासपुर के रतनपुर में दोशकर मफिलिता नावाली की मा को न्याय दुलाने सर्व समाज का प्रजशन चारी है जो फिरा धोगों ने एक बार फिर से नगर पे मशागरे ले निकाली जी इलाके के मुखी चराहे से होते हुए सीध्या रुपी के महले पहुंची इस ज़रान की सुतरह का विवाद की सिते में ना हो इस कारण मौके पर पुलीस बर मौझू रहा